अस्सलामुअलैकुम जी। Introduction to electrodynamics Griffith का फोर्थ एडिशन है, example five point two chapter five चल रहा है मैग्नेटोस्टैटिक का। अब हम देखेंगे कि भाई आपके पास Cycloid Motion का एक प्रॉब्लम है। वो कहता है कि एक्साइटिक ट्रेजेक्टरी बनती है अगर हम uniform electric field भी डाल दें। इससे पिछले न्यूमेरिकल में सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड थी एग्जाम्पल में, अब वो कहता है इलेक्ट्रिक फील्ड भी है और राइट एंगल है किसके, मैग्नेटिक फील्ड। वो कहता है फर्ज करो B जो है वो आपका x direction में है, E जो है वो z direction में है, जैसे फिग में दिखाया गया है। पॉजिटिव चार्ज को रिलीज किया जाता है origin से, what path will it follow। तो बुक में जो ग्राफ जो बना हुआ है पाथ वो मैंने यहाँ पे शो कर दिया। अब इसकी एक्सप्लेनेशन, मैथमेटिकल प्रूफ हमने सारा देखना है कि आया वाकई ऐसे ही पाथ आता है। तो let's say अब हमें पता है दो फोर्सेस हैं, इलेक्ट्रिक फोर्स भी मैग्नेटिक फोर्स भी, दोनों के फार्मूले पता हैं, दोनों का टोटल निकाल लेंगे, दोनों एक्ट कर रही हैं। तो हम कहेंगे भाई क्यू ई आ जाएगी electric force, Q V cross B आ जाएगी मैग्नेटिक फोर्स, क्यू कॉमन ले लेंगे E plus V cross B। अगर we cross B निकालते हैं तो अब हमें पता है कि आई जे क्रॉस प्रोडक्ट है, तो V X V Y V Z, B हम जानते हैं सारे का सारा किस एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे है, वाई पे भी उसका कोई कंपोनेंट, जेड पे भी कोई कंपोनेंट नहीं। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो इसका एक्स कंपोनेंट जीरो हो जाएगा, वी जेड बी जे बन जाएगा, माइनस वी वाई बी के बन जाएगा। इस सारे को वैल्यू को मजेंडा कलर को इसमें वैल्यू प्लेस कर देते हैं। अब हम क्या करेंगे कि भाई सारे को के वाले आई आई वाले को इकट्ठा कर लेंगे, जे वाले को इकट्ठा कर लेंगे, के वाले को इकट्ठा कर लेंगे, क्यू को साथ ज़रब दे देंगे। अब के वाले दो नजर आ रहे हैं तो पहले हम देखेंगे आई वाला, आई वाला तो कोई भी नहीं है, ये जीरो है तो जीरो ही लिख दिया। जे वाला भी एक ही है, ये क्यू ज़रब खा जाएगा आपके पास, वी जेड बी जे आ जाएगा आपके पास, और अब आपके पास साथ में इधर क्यू भी आएगा, सॉरी यहाँ पे बाहर क्यू भी होगा जी, वो क्यू ज़रब खाएगा। अच्छा जी, तो वो क्यू अंदर ज़रब खाएगा वी जेड बी जे के साथ, फिर क्यू अंदर ज़रब खाएगा, ये के वाले दो हैं उनमें से हम इकट्ठा करके लिख सकते हैं E minus V B by और के आ जाएगा, क्यू साथ आ गया। अब अगर हम देखें इसमें एफ एक्स यानी फोर्स का एक्स कंपोनेंट नहीं है, फोर्स का वाई कंपोनेंट मौजूद है, फोर्स का जेड कंपोनेंट मौजूद है। बात समझ आ गई? तो इस तरीके से अब हम फोर्स का जनरल फार्मूला जानते हैं, M D V by D T. तो अगर हम दोनों को कंपेयर करें तो जीरो इक्विवेलेंट आ जाएगा M D V over D X. अब चूंकि इनिशियल वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में जीरो थी, वो जा ही नहीं रही थी उस तरफ, तो हम कहेंगे उसका डेरिवेटिव भी जीरो रहेगा तमाम रास्ते में, उसका मतलब फोर्स नहीं होगी। वाई जो फोर्स है क्यू वी जेड बी वो हम लिख सकते हैं M D V Y over D T, D Y over D T को इधर ही रहने देंगे, बाकी फैक्टर उठा के दूसरी तरफ कर लेंगे। ये इक्वेशन वन का रूप आ गया। इसी तरह जेड एक्सिस की फोर्स को हम लिख सकते हैं M D V Z over D T, D V Z इधर ही रहने देंगे, हम दूसरी तरफ चला जाएगा, वो दोनों को जाके अलग अलग करके डिवाइड कर देगा।
ये आपकी इक्वेशन नंबर टू आ गई। अब जो डिफरेंशिएट करते हैं अगर हम इक्वेशन वन को विद रिस्पेक्ट टू टाइम, यानी इस वाले को, तो दो दफा कर लिया आपने, ये सेकंड ऑर्डर इक्वेशन बन जाएगी, Q constant B constant M constant, तो d V Z over d T आ जाएगा। अब ये जो इक्वेशन टू में d V Z over d T बना हुआ है, इसकी वैल्यू इसमें लगाई जा सकती है, क्योंकि इक्वेशन टू भी ये इसके बराबर है, तो ये वैल्यू यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। तो अब आपके पास ये Q B Q B divided by M अंदर जाके ज़रब खा जाएगा दोनों से। अब अगर आप देखो तो यहाँ पे एक वी वाई वाली टर्म मौजूद है, तो ये एक वी वाई वाली टर्म ये भी है, ये नेगेटिव की टर्म है, दूसरी तरफ जाके क्या हो जाएगी, पॉजिटिव की टर्म हो जाएगी। और इस तरफ एक काम किया कि बी से मल्टीप्लाई भी कर दिया और डिवाइड भी कर दिया, तो आपके पास एक मखसूस शक्ल हो जाएगी, Q B square M square common हो जाएगा, ई बटा वी बच जाएगा। अब आपके पास क्या है जनाब, ओमेगा जो होता है क्यू बी बाई एम के बराबर हम ले लेंगे, तो ये सारी चीज इधर ओमेगा स्क्वायर आ जाएगी, इधर भी ओमेगा स्क्वायर आ जाएगी, तो ये इक्वेशन नंबर फोर बन गई। ओमेगा क्या है, साइक्लोट्रॉन फ्रीक्वेंसी। हम जानते हैं जब चार्ज पार्टिकल रिवॉल्व करता है एब्सेंस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो इस फ्रीक्वेंसी से मूव कर रहा होता है। अब आपके पास हम कहेंगे एक होमोजीनियस सोल्यूशन है, जिसमें हम कहेंगे कि नॉन होमोजीनियस टर्म को हम रिप्रेजेंट जो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से है वो उसे हम जीरो कर रहे हैं, यानी ये वाली यहाँ पे ई वाली टर्म आ रही है ना, इसको हम जीरो कर रहे हैं, रिमेनिंग टर्म को लेके जो होमोजीनियस है उसको लेके सॉल्व कर रहे हैं। तो ये इक्वेशन इस शक्ल में आ जाएगी, यानी इक्वेशन फोर में ये राइट हैंड साइड जीरो करके लिख दी। अब इसका जो सोल्यूशन होगा सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है, वी वाई बराबर आ जाएगा C one cos omega t plus C two sine omega t. हम कहेंगे कि ये सोल्यूशन है ऑसिलेटरी पार्ट ऑफ मोशन का मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, जिसमें वेलोसिटी ऑसिलेट करती है वाई डायरेक्शन में with angular frequency omega Q B by M. अब अगर हम होमोजीनियस सोल्यूशन तो आ गया, अगर हम उसमें जो कांस्टेंट टर्म थी omega square E by M जो राइट हैंड साइड पे नॉन होमोजीनियस के लिए थी, हम अगर उसको भी शामिल कर लें तो वो स्टेडी एक्सेलरेट करेगा इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से। तो हम कहेंगे एक पर्टिकुलर सोल्यूशन उसका चाहिए ताकि इक्वेशन बैलेंस हो सके। तो तभी होगा अगर हम वी वाई जो पर्टिकुलर सोल्यूशन है उसे कांस्टेंट मान लें। तो अब आपके पास अब हम कहेंगे कि वी वाई कांस्टेंट है, यहाँ पे भी कांस्टेंट है, जो यानी इक्वेशन है ना इधर, इसमें वाई वाई वाली टर्म को कांस्टेंट मान लिया ताकि उसका एक पर्टिकुलर सोल्यूशन पे जा सके। अब ये कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा, यहाँ पे ये है तो इसका मतलब ओमेगा ओमेगा स्क्वायर से कट जाएगा, ई बटा बी कांस्टेंट आ जाएगा जिसे हम वी वाई कह लेंगे। तो इसे हमने पिछले टॉपिक में पढ़ा था as a velocity selector method, अपने टॉपिक में पढ़ के आए थे। अब जो जनरल सोल्यूशन है उसमें दोनों टर्म्स आ जाएंगी, होमोजीनियस भी पर्टिकुलर भी, दोनों को मिला के लिख देंगे, ओके होगी बात। अब हम कहेंगे जो कांस्टेंट है सी वन सी टू उनको बाउंड्री कंडीशन लगा के सॉल्व कर लेंगे। टी जीरो होगा तो वी वाई जीरो हो जाएगा, तो वहां पे आप थीटा जीरो रख के सॉल्व कर लेंगे, तो ये सी वन आ जाएगा माइनस सी बटा बी के, इसका मतलब सी वन की वैल्यू आ गई। इसी तरह जब टी जीरो होगा तो जो डेरिवेटिव होगा वेलोसिटी का वो भी जीरो होना चाहिए। अब आप क्योंकि वो सारा फैक्टर ही कांस्टेंट हो जाएगा एक तरह से, तो जीरो करके कर देंगे जीरो, तो ये सारी टर्म में टी जीरो प्लेस कर देंगे तो सी टू जीरो आ जाएगा आपके पास। इसका मतलब अब इक्वेशन में सी वन की वैल्यू भी पता है, सी टू की वैल्यू भी पता है, दोनों वैल्यूज प्लेस कर देते हैं तो ये इक्वेशन इस शक्ल में आ जाएगी। तो वो सी टू के जीरो होने की वजह से ये वाली टर्म जो साइन वाली टर्म है खत्म हो जाएगी। तो अब आप क्या कह सकते हो कि वी वाई बराबर आ जाएगा माइनस ई बटा बी कॉस ओमेगा टी बटा बी कॉमन ले लेंगे, one minus cos omega t आ जाएगा। अब इसी तरीके से वी जेड देख लेते हैं। वी जेड हमने क्या कहा था कि भाई D V Y over D T Q B omega V Z है, इसका हम कहेंगे कि V Y over D T को एक तरफ वी जेड को निकालना है तो ये फैक्टर दूसरी तरफ ले। अब हमारे पास वी वाई मौजूद है, इसका डेरिवेटिव लिख लेते हैं ताकि वो इसके वी जेड के बराबर आ जाए। जब इसका डेरिवेटिव उठाएंगे omega sine omega t E बटा बी सात आ जाएगा। अब आप क्या करो कि इसमें से आप ओमेगा की वैल्यू डाल दो क्यू बी बाई एम, कुछ फैक्टर कट जाएंगे क्यू क्यू से, बी बी से, एम एम से, तो यहाँ पे ई बटा बी बच जाएगा साइन ओमेगा टी। तो इसका इंटीग्रेट कर लेते हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो एक्स वाला करेंगे we x into T, वो जीरो आ जाएगा, वाई वाले की वी वाई पता है टाइम के लिहाज से, तो वो आ जाएगा ई बटा B T sine minus sine t omega t बटा ओमेगा प्लस। अगर आप यहाँ से कंडीशन कंडीशन लगाओगे तो सी जीरो ही आ जाएगा, तो रिमेनिंग फैक्टर यही आ जाता है। इसका मतलब वाई की टर्म पोजीशन ये आ जाएगी। जी का इसी तरीके से डिफरेंट इंटीग्रेट कर लेंगे विद रिस्पेक्ट ताकि पोजीशन पता लग सके। उसमें भी कांस्टेंट सी आएगा, सी उसी में भी जीरो आ जाएगा आपके पास, तो सी उसमें आ जाएगा ई बटा बी ओमेगा के साथ, कॉस जीरो वन होता है, तो ये नेगेटिव के साथ आपके पास है इसमें <clears throat> तो नेगेटिव है, दूसरी तरफ जाके क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। अब हम कह सकते हैं कि भाई इसमें से कॉमन उठा लेते हैं ई बटा बी ओमेगा, क्योंकि इसमें आपके पास one minus cos omega t आ गया, तो ये अब आपके पास z की पोजीशन है, ये आपके पास y की पोजीशन है और ये आपके पास x की पोजीशन है। अगर हम कहें x t पे जीरो है तो इसका मतलब पार्टिकल आपका कन्फाइन हो जाएगा y z plane में, जैसे फिग में दिखाया हुआ है। अगर हम कहें कि y component क्या कर रहा है, y component एक लीनियर मोशन करवा रहा है और ऑसिलेटरी मोशन दे रहा है साइन ओमेगा टी की। अगर आप वो ग्राफ देखो तो ये साइन का ग्राफ आ रहा है इस तरीके से, यहाँ से ये वाला पार्ट। फिर अगर आप इसमें फर्दर देखें तो आपके पास जो सिचुएशन है, हम कहेंगे कि ये रिजल्ट है किसकी वजह से, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से। जी कंपोनेंट एक ऑसिलेटरी मोशन दे रहा है जो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से और एक्सेलरेट हो रहा है आगे, तो जेड एक्सिस पे वो जो आगे जाता है वो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से। अब जैसे जैसे टाइम चलता जाएगा तो पार्टिकल एक्सेलरेट करेगा z direction में इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से और साइमल्टेनियसली मैग्नेटिक फील्ड उसे कॉज करेगी y direction में ऑसिलेट करने पे, तो एक पीरियोडिक आ जाएगी डेविएशन y axis पे भी, और आप कहेंगे यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होगा z में और ऑसिलेटरी मोशन होगी y में, जिससे एक साइक्लाइड पाथ बनेगा y z में। हम कहेंगे x t zero है चूंकि motion strictly y z plane के अंदर है। तो ये वो सारा सोल्यूशन का एक्सप्लेनेशन है, ये हमारे पास इसका सोल्यूशन था। अगर आपको इसमें कोई बात पूछनी हो, डाउट हो, नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
अब तक के लिए इतना ही, बाकी इंशाल्लाह नेक्स्ट देखेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।